Hello friends, welcome to Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग Present Perfect Tense का Negative Sentence को पढ़ने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो देखिए, Present Perfect Tense के अफर्मेटिव सेंटेंस में हम लोगों ने पढ़ा था कि हम लोग कैसे पहचानेंगे कि कोई भी वाक्य जो है वो Present Perfect Tense का है। तो उसमें हम लोगों ने देखा कि जब कोई भी वाक्य के अंत में चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुका हूँ अथवा ये है, ई है, या हूँ इत्यादि लगा रहे तो वो वाक्य जो है वो Present Perfect Tense का वाक्य होता है। अब यहाँ पर देखिए Negative Sentence है तो इसमें नहीं जुड़ा हुआ रहता है। तो जब इस तरह के सेंटेंस में नहीं जुड़ा हुआ रहे तो वह सेंटेंस जो है वो Present Perfect Tense का Negative Sentence होता है। तो इसका जो फॉर्मूला है यानी कि इसका स्ट्रक्चर जो बनाने का नियम है वो ये है, पहले होता है सब्जेक्ट और उसके बाद हैव या हैज और उसके बाद नॉट और उसके बाद होता है भी थ्री और फिर ऑब्जेक्ट। तो देखिए आई के साथ हैव का प्रयोग करेंगे, यू, वी और दे के साथ हम लोग हैव का प्रयोग करेंगे और जो बच जाता है थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर जैसे कि ही, शी, इट और कोई भी नाम, तो इनके साथ हम लोग हैज का प्रयोग करेंगे। क्योंकि यहाँ पर हैज और हैव का प्रयोग करना है तो ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर हम किस सब्जेक्ट के साथ हम हैव का प्रयोग करेंगे और किस सब्जेक्ट के साथ हैज का प्रयोग करेंगे। तो आई, यू, वी और दे के साथ हैव का प्रयोग और ही, शी, इट और कोई भी नाम रहे तो उसके साथ प्रयोग करेंगे हैज का। तो चलिए अब हम लोग एक एक करके translate को बनाते हैं। देखिए पहला सेंटेंस है मेरे पिताजी नहीं आए हैं। तो यहाँ पर है ये हैं। ये हैं कहने का मतलब ये हुआ कि मेरे पिताजी नहीं आ चुके हैं बोलिए, या तो नहीं आए हैं। तो ये जो वाक्य है वो Present Perfect Tense का वाक्य है। तो इसका translate कैसे बनेगा देखिए, इसका जो बनाने का नियम है सबसे पहले है सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट में यहाँ पर क्या है, मेरे पिताजी। तो मेरे पिताजी को लिखेंगे माय फादर। अब माय फादर के साथ प्रयोग होगा हैज का, क्योंकि ये जो है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर हो जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर हम लोग हैज का प्रयोग कर चुके हैं, फिर प्रयोग करना है नॉट का। तो यहाँ पर हम लोग प्रयोग करेंगे नॉट का। उसके बाद यहाँ पर देखना है कि यहाँ पर वर्ब कौन है। तो देखिए नहीं आए हैं मतलब कि आना, आना का इंग्लिश होता है कम। तो देखिए कम केम कम, क्योंकि यहाँ पर वर्ब का तीसरा रूप को लेना है तो यहाँ पर हम लोग प्रयोग करेंगे कम।
C O M E, और यहाँ पर उसके बाद करना है ऑब्जेक्ट, लेकिन इसमें ऑब्जेक्ट नहीं है तो यहीं पर हम लोग सेंटेंस को एंड कर देंगे, यानी कि फुल स्टॉप लगा देंगे। तो इस तरह से मेरे पिताजी नहीं आए हैं, इसका translate बन जाएगा my father has not come. चलिए अब यहाँ पर देखिए सेकेंड है लोगों ने सहायता नहीं की। तो लोगों ने सहायता नहीं की तो लोग, लोग का इंग्लिश हो जाएगा people, P E O P L E. तो देखिए पीपल, पीपल मतलब लोग, ये पीपल जो है वो अपने आप में प्लूरल है, तो इसके साथ हम लोग प्रयोग करेंगे हैव का। उसके बाद नॉट का प्रयोग। उसके बाद देखिए क्या नहीं की है, तो ये सहायता नहीं की, तो सहायता करना का इंग्लिश होता है हेल्प, लेकिन वर्ब का तीसरा रूप को लेना है तो हेल्प, हेल्प्ड, हेल्प्ड, तो यहाँ प्रयोग हो जाएगा हेल्प्ड का। और फिर ऑब्जेक्ट नहीं है तो यहीं पर सेंटेंस को एंड करेंगे। तो इस तरह से लोगों ने सहायता नहीं की का translate बनेगा people have not helped. Next third sentence है राम किताब नहीं पढ़ चुका है। तो राम जो है वो यहाँ पर सब्जेक्ट है तो लिख दिए राम। उसके बाद ये राम जो है वो नाम है तो इसके साथ प्रयोग होगा हैज का। उसके बाद नॉट का प्रयोग करना है और उसके बाद वर्ब का तीसरा रूप, तो यहाँ पर वर्ब है पढ़ना, यानी कि रीड मीन्स पढ़ना, तो इसका तीसरा रूप तो रीड, रेड, रेड, तो यहाँ पर लिखेंगे रेड, लिखेंगे रीड लेकिन इसका प्रोनाउंसिएशन होगा रेड, तो राम हैज नॉट रेड। उसके बाद देखिए वर्ब का तीसरा रूप के बाद ऑब्जेक्ट का, तो इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट क्या है, तो किताब है, तो Ram has not read book और फिर फुल स्टॉप। तो इस तरह से राम किताब नहीं पढ़ चुका है का translate बन गया Ram has not read book. आगे है सीता हजारीबाग नहीं गई है, तो सीता, तो सीता लिख दिए, तो सीता एक नाम है तो इसके साथ भी हैज का प्रयोग होगा। उसके बाद नॉट का प्रयोग, तो सीता हैज नॉट, उसके बाद गई है मतलब कि ये जाने का काम हो रहा है, तो गो वेंट गॉन, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म हो जाएगा गॉन, और जाने के साथ यानी कि गो के साथ हमेशा हम लोग टू का प्रयोग करेंगे। तो Sita has not gone to object, देखिए ऑब्जेक्ट में है हजारीबाग, तो यहाँ लिख देंगे हजारीबाग। तो इस तरह से सीता हजारीबाग नहीं गई है, इसका translate बन जाएगा Sita has not gone to Hazaribagh.
नेक्स्ट फाइव नंबर सेंटेंस है, तुमने खाना नहीं खाया है। तुमने, तो तुमने का इंग्लिश हो जाएगा यू। तो यू यहाँ पर है सब्जेक्ट में और यू के साथ हैव का प्रयोग होगा। और उसके बाद नहीं है, तो नहीं है मतलब कि यहाँ पर नॉट का प्रयोग कर देंगे। और उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो इस सेंटेंस में वर्ब है खाया, मतलब कि खाने का काम हो रहा है। तो ईट मीन्स होता है खाना, तो ईट एट ईटेन, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म हो जाएगा ईटेन। और क्या खाने की बात की जा रही है, तो खाना, तो खाना का इंग्लिश हो जाएगा फूड और फिर फुल स्टॉप। तो इस तरह से you have not eaten food, तुमने खाना नहीं खाया है। नेक्स्ट है, वे लोग अंग्रेजी नहीं सीखे हैं। तो वे लोग यहाँ पर सब्जेक्ट में है, तो इसका इंग्लिश हो जाएगा दे, और दे के साथ प्रयोग होगा हैव का, और उसके बाद नॉट का प्रयोग। उसके बाद वर्ब यहाँ पर है सीखे, मतलब कि सीखना, सीखना का इंग्लिश होगा लर्न, और इसका भीतरी होगा लर्न लर्नट लर्नट, तो यहाँ लिखेंगे लर्नट। और क्या सीखने की बात की जा रही है, तो ऑब्जेक्ट में है अंग्रेजी, तो इसका हो जाएगा इंग्लिश। तो इस तरह से they have not learned English, वे लोग अंग्रेजी नहीं सीखे हैं। नेक्स्ट है, मैं नहीं सोया हूँ। तो मैं यहाँ पर सब्जेक्ट में है, तो इसका इंग्लिश होगा आई, और आई के साथ प्रयोग होगा हैव का, उसके बाद नॉट। और यहाँ पर देखिए वर्ब में है सोना, यानी कि सोना का इंग्लिश होता है स्लीप, और यहाँ पर है वर्ब का तीसरा रूप, तो इसका हो जाएगा स्लीप स्लेप्ट स्लेप्ट। और ऑब्जेक्ट नहीं है तो यहीं पर सेंटेंस को एंड करेंगे और फुल स्टॉप लगा देंगे। तो मैं नहीं सोया हूँ या तो मैं नहीं सो चुका हूँ, इसका translate बनेगा I have not slept. Next वाक्य है, पिताजी ने पैसे नहीं भेजे हैं। तो पिताजी ने पैसे नहीं भेजे हैं, इसका translate क्या बनेगा ये आप comment में बताइए। जिसका भी आंसर सही होगा उसको मैं रिप्लाई करूंगा। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको Present Perfect Tense का Negative Sentence अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को like करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी Subscribe करें। धन्यवाद।